वक्त हो गया है हमारे खास शो पांच की आंच का।
और मैं हूं आपके साथ प्रशांत कटारे। और आज सबसे पहले बात arvind kejriwal की,
केजरीवाल को supreme court से राहत मिली है,
लेकिन शर्तों के साथ। उधर मस्जिद में अतिक्रमण को लेकर हिमाचल प्रदेश के संजोली के बाद अब मंडी में बवाल शुरू हो गया है।
साथ ही बुलेटिन में बात होगी वक्फ बोर्ड संशोधन बिल को लेकर भाईजान के हाई टेक तरीके की।
क्या है ये तरीका, ये भी आपको बताएंगे।
महू लूट और रेप कांड को लेकर सियासी गलियारों में सियासत गर्मा चुकी है।
कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं,
साथ ही बात होगी एमपी में बाढ़ और बारिश की।
जिसने जिंदगी को कर दिया है बेहाल।
इस बार बारिश ने सौ साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और सबसे पहले बात दिल्ली शराब घोटाले की। दिल्ली शराब घोटाले केस में arvind kejriwal को जमानत मिल चुकी है।
दिल्ली शराब घोटाले में केजरीवाल को इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया गया था।
ईडी केस में उन्हें पहले ही जमानत मिल चुकी थी।
अब supreme court ने से उन्हें सीबीआई केस में भी जमानत मिल गई है।
इससे अब उनके जेल से बाहर आने का रास्ता साफ हो गया है।
केजरीवाल इस केस में सातवें आरोपी हैं जिन्हें supreme court ने जमानत दे दी है।
arvind kejriwal को जमानत पर आम आदमी पार्टी में जश्न का माहौल है।
तो arvind kejriwal एक सौ सतहत्तर दिन बाद जेल से बाहर आएंगे
शराब नीति केस में ईडी ने उन्हें इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया था।
और एक अप्रैल को वो तिहाड़ जेल भेज दिए गए थे।
बाद में छब्बीस जून को सीबीआई ने उन्हें गिरफ्तार किया था और आज तेरह सितंबर को केजरीवाल को जमानत मिल गई है।
केजरीवाल के सर्वोच्च अदालत ने केजरीवाल को सशर्त जमानत दी है।
यानी केजरीवाल को कोर्ट की शर्तों को शर्तों का जो है पालन करना होगा।
और अब आपको यह भी बता देते हैं आखिर कोर्ट ने किन शर्तों के आधार पर केजरीवाल को जमानत दी।
तो केजरीवाल दफ्तर नहीं जा सकेंगे, ये शर्त उनके सामने रखी गई है।
और केस को लेकर, जहां केस को लेकर सार्वजनिक टिप्पणी भी नहीं कर सकेंगे arvind kejriwal
ट्रायल कोर्ट में पेश होना होगा, ये भी शर्त रखी गई है कोर्ट के द्वारा।
और सरकारी फाइलों पर साइन नहीं कर सकेंगे arvind kejriwal.
गवाहों से संपर्क नहीं कर सकेंगे केजरीवाल, ये भी महत्वपूर्ण बात है।
ये तो ये तमाम शर्तें arvind kejriwal के सामने कोर्ट ने रखी हैं।
तो आज जमानत उन्हें मिल चुकी है और कई सारे शर्त भी जो है इस दौरान रखी गई और शर्तों के साथ ही उन्हें छोड़ा गया है।
और सुनवाई के दौरान सीबीआई के लिए तोता का तोते का जिक्र होने के बाद अब सियासत एक बार फिर शुरू हो गई।
कांग्रेस ने बीजेपी सरकार पर हमला बोला। आम आदमी पार्टी नेताओं के सीबीआई को पिंजरे का तोता बताने पर बीजेपी ने करारा पलटवार किया।
बीजेपी नेता गौरव भाटिया ने कहा कि कांग्रेस के समय में जो सीबीआई तोता थी अब बाज बन चुकी है।
जांच एजेंसियों का दुरुपयोग पिछले दस वर्षों से हो रहा है। जांच एजेंसियों के माध्यम से नेताओं को डराया जाता है, धमकाया जाता है और इलेक्ट्रल बॉन्ड और जांच एजेंसियों के नेक्सस से धन की वसूली की जाती है। हमारे आरोप पूरी तरह से तमाम फैक्ट्स के साथ हैं। आज supreme court ने उसी बात के ऊपर मोहर लगाई है। आज ये एक तमाचा है करारा गृह मंत्रालय और उसकी जांच एजेंसियों के ऊपर कि आप पिंजरे के तोते की तरह काम कर रहे हो।
उसका भी आदर करना है। लेकिन ये जो पिंजरे का तोता कहा है, वो पिंजरे का तोता बनाया भ्रष्टाचारी कांग्रेस ने था कोलगेट स्कैम में, और सीबीआई पिंजरे का तोता नहीं, सह सम्मान कहता हूं, आज बाज बन चुका है, भ्रष्टाचारियों को नोच रहा है, काट रहा है, और इसीलिए भ्रष्टाचारियों को दर्द।
और हिमाचल प्रदेश के शिमला में मस्जिद में अवैध निर्माण के विरोध के बाद अब मंडी में भी हिंदू संगठनों का जोरदार प्रदर्शन जारी है।
मंडी में जेल रोड पर बनी मस्जिद में अवैध निर्माण को गिराने की मांग को लेकर प्रदर्शन लगातार हो रहा है।
प्रदर्शन को लेकर मंडी शहर में भारतीय न्याय संहिता की धारा एक सौ तिरसठ लागू कर दी गई है।
शिमला के बाद मंडी में प्रदर्शन आखिर क्यों किया जा रहा है वो भी आपको बताते हैं।
दरअसल हिंदू संगठन मस्जिद के अवैध निर्माण के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं।
और प्रदर्शन को देखते हुए मंडी में धारा एक सौ तिरसठ भी लागू कर दी गई है।
नगर निगम ने अवैध निर्माण तोड़ने का आदेश दिया है
तीस दिन के अंदर अवैध निर्माण तोड़ने का आदेश दिया गया है नगर निगम के द्वारा।
और मस्जिद कमेटी को तीस दिन का वक्त भी दिया गया है इस निर्माण को हटाने के लिए। तो मंडी में दरअसल जो मस्जिद का अवैध निर्माण या कहें कि अवैध निर्माण का जो हिस्सा है मस्जिद का, उसे हटाने के लिए तीस दिन का समय दिया गया है। इस के विरोध में हिंदू संगठन भी लगातार इस जो अवैध निर्माण है उसे तोड़ने के लिए लगातार प्रदर्शन भी कर रहे थे और विरोध के बाद भी मंडी में हिंदू संगठनों का जोरदार प्रदर्शन जारी है।
और चलिए बात करते हैं वक्फ की। दरअसल वक्फ बोर्ड संशोधन बिल को लेकर अब एक नई जंग छिड़ गई है
बिल के पक्ष और विपक्ष में एक नया अभियान शुरू हो गया है।
और यह अभियान हाईटेक तरीके से शुरू किया गया है।
दिल्ली से भोपाल तक क्यू आर कोड वाला अभियान चल रहा है।
सबसे बड़ी बात, क्यू आर कोड मुस्लिम और हिंदू दोनों तरफ से जारी किया गया।
क्या है खबर, इस रिपोर्ट में देखिए।
वक्फ पर भाईजान का हाईटेक तरीका, क्यू आर कोड से रुकेगा वक्फ बोर्ड बिल।
वक्फ बहाना, मुसलमानों को भड़काना।
इसमें राय देना है, क्योंकि हमारे समाज में अभी ये चीज ज्यादा मालूमात नहीं है लोगों को, पढ़े लिखे नहीं है, तो इसलिए हम लोग उनको बताने के लिए आए।
ओवैसी, चिश्ती, वक्फ पर नई कुश्ती।
वो नियम एक ही समाज के को बढ़ावा देते हैं, अन्य समाज को कहीं भी उसमें अपील करने की सुविधा नहीं दी गई है।
दिल्ली से भोपाल वक्फ पर एक नई जंग छिड़ गई है। वक्फ बिल के विरोध में एक नया तरीका भाईजान ने अपनाया है।
अपने फोन के जरिए से इस बिल के खिलाफ राय पेश करें।
जो हाल दिल्ली की गलियों में है वही हाल भोपाल की सड़कों पर। यहां भी मुस्लिम समाज के लोग वक्फ के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं।
परदादा और दादा ने जो हम लोगों को जमीन जायदाद दी है वो छीनने के लिए आज आ, सरकार की इतनी आ, कानून बदल दिया गया है कि उनके खजाने खाली हो गए हैं कि खजाने खाली होने के बाद हम लोगों की प्रॉपर्टी पे नजर रखी जा रही है कि उसको भी छीनने के लिए उनकी साजिश के नए कानून बनाए जा रहे हैं।
ए I am I am ने देश भर में विरोध शुरू कर दिया है। जबलपुर में भी ए I am I am के पदाधिकारियों ने पार्षद के साथ मिलकर बार कोड अभियान चलाया। इस अभियान के तहत संगठन के पदाधिकारी मुस्लिम बाहुल्य इलाकों में बार कोड के पोस्टर चिपका रहे हैं।
की जो प्रॉपर्टियों के लिए जो कानून लाया गया है, काला कानून, इस काले कानून की हम मजम्मत करते हैं। इस काले कानून में जबकि वक्फ की ज़मीनात जो भी होती हैं वो किसी न किसी ने दान की हुई होती हैं और दान की ज़मीन में सरकार उसमें काला कानून ला रही है, इसलिए हम उसकी मजम्मत करते हैं।
हिंदू और मुस्लिम समाज के लोग क्यू आर कोड के जरिए वक्फ पर अपने अपने सुझाव दे रहे हैं। उधर इस पर मध्य प्रदेश में सियासी तकरार शुरू हो चुकी है।
ये मुस्लिम समाज के पुरखों की संपत्ति है जो दान दी गई थी और उसको दान दी गई थी सोशल कॉज के लिए। अब ये वक्फ अमेंडमेंट करना चाहते हैं तो जो लोग चला रहे हैं उन्हीं के हिसाब से राय ली जाएगी ना, उसी वर्ग से, उसी समाज से ली जाएगी कि इसका उपयोग हो रहा है या दुरुपयोग हो रहा है। अगर उसका दुरुपयोग हो रहा है तो अमेंडमेंट होना चाहिए और नहीं हो रहा तो नहीं होना चाहिए। बी जे पी तो नफरत फैलाने का काम करती है, भ्रम फैलाने का काम करती है, हम सच्चाई बताने का काम करते हैं।
और आरिफा मसूद हों या दूसरे लोग हों, ये सरकार वक्फ की संपत्ति का दुरुपयोग करके मिसयूज करते हैं और गुंडे मवालियों को पालते हैं। और हम चाहते हैं कि गरीब मुसलमान का भला हो, कोई परेशानी नहीं है। पढ़ाई एजुकेशन में आए, स्कूल कॉलेज मेडिकल कॉलेज खुले, किसी को कोई परेशानी नहीं है। लेकिन कोई भी अगर मानकर चले कि वहां पर जिहादी लोग पनपे, ये तो अपराध हो जाएगा।
वक्फ को लेकर मुस्लिम और हिंदू लोगों की अपनी राय है। हिंदू लोगों का कहना है कि वक्फ बोर्ड किसी भी जमीन पर बोर्ड लगाकर उसे अपना बता देता है।
एक राष्ट्र है, एक कानून बने। जैसे एक राष्ट्र एक कानून रहेगा तो हमेशा समाज में सेकुलरिज्म की भावना रहेगी, समाज में समरसता की भावना रहेगी। डिवीजन समाज जो है दो सोसाइटी में डिवाइड एंड रूल के से बचेगा, डिवाइडेशन नहीं होगा। तो
फिलहाल वक्फ बोर्ड संशोधन कानून पर Q R code versus Q R code की लड़ाई शुरू हो चुकी है। एक तरफ हिंदू, दूसरी तरफ मुस्लिम, दोनों ही समुदाय के लोग अपने सुझाव दे रहे हैं।
वक्फ बोर्ड अपनी संपत्तियों का एकाधिकार जमाए या उन पर काम करे, उससे आपत्ति नहीं है, लेकिन जो दूसरे समुदाय के लोगों की संपत्तियां हैं, जो सरकारी संपत्तियां हैं, जो या खाली जमीनें हैं, उन पर बोर्ड लगाकर जिस तरीके से मनमानी की जाती है वो पूरी तरीके से बंद होना चाहिए।
और सेना के अधिकारियों के साथ मारपीट, लूट और महिला मित्र के साथ रेप की वारदात पर एमपी में सियासी माहौल गर्म है।
कांग्रेस की तरफ से बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं, साथ ही प्रदेश में कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए जा रहे हैं।
उधर पुलिस सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है।
हालांकि पुलिस ने फरार चल रहे तीन आरोपियों पर दस दस हजार का इनाम भी घोषित किया था।
महू कांड पर सियासी महाभारत, जीतू पटवारी ने लगाया बड़ा आरोप।
कोई है महिलाओं के संदर्भ में तो मध्य प्रदेश है।
कांग्रेस का वार, बीजेपी का पलटवार।
देखिए, जीतू पटवारी की मानसिकता ही खराब है। अपराधियों को सजा देना ये सरकार का काम है और हम इस आधार पर अपराधियों को सजा देंगे।
महू कांड पर मध्य प्रदेश में सियासी माहौल गर्म है। घटना को लेकर कांग्रेस बीजेपी पर हमलावर है। कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए जा रहे हैं। उधर कांग्रेस के आरोपों पर बीजेपी ने पलटवार किया।
आर्मी ऑफिसर महू में लूटपाट, मार, महिलाओं से रेप, जो देश की रक्षा करते हैं साथ हो रहा है, इसकी भी बात उनको करना चाहिए। बात उसकी भी करना चाहिए कि इंदौर के अंदर पंद्रह मिनट तक एक लड़के लड़की को छेड़ा गया, मारा पीटा गया पांच लोगों के द्वारा दारू पी के।
देखिए, जीतू पटवारी की मानसिकता ही खराब है। अपराधियों को सजा देना ये सरकार का काम है और हम इस आधार पर अपराधियों को सजा देंगे। जीतू पटवारी जी, घटना चाहे महू की हो, घटना चाहे बैरसिया की हो, घटना कहीं की भी हो, जो अपराध करेगा उसको कानून का डंडा सताएगा, जेल भेजेगा और उसको ये बत, ये एहसास दिला देंगे कि अपराध करना गुनाह है।
एक तरफ वार पलटवार वाली राजनीति है, दूसरी तरफ पुलिस मामले में अलर्ट है। लूट और महिला मित्र से गैंगरेप के तीन आरोपियों पर पुलिस ने इनाम घोषित किया है। पुलिस की जांच जारी है। दस दस हजार रुपए का इनाम घोषित किया गया। आरोपियों के रिश्तेदारों के घर पर भी दबिश दी गई है।
फिलहाल पुलिस की ओर से मामले की जांच की जा रही है। इंदौर से मिथिलेश गुप्ता, न्यूज़ अठारह।
इंदौर, उज्जैन, एमपी में अपराध बेलगाम हो रहे हैं। हर दिन बदमाशों का खौफ दिख रहा है,
अभी इंदौर की घटना से कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं। अब ऐसी ही घटनाएं प्रदेश के अन्य शहरों से सामने आई हैं,
जिसके कारण फिर से पुलिस पर सवाल कहीं ना कहीं उठने लगे हैं।
ग्वालियर में बाइक सवार तीन बदमाशों ने एक बाइक सवार जिन तीन बदमाशों ने एक होटल पर फायरिंग कर दी।
मुंह पर कपड़ा बांधकर बाइक सवार बदमाश आए थे और चलती बाइक से ही होटल पर कट्टे से फायर करने लगे।
सी सी टी वी कैमरे में फायरिंग की पूरी वारदात कैद हुई है।
और होटल मैनेजर ने पड़ाव थाने में अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला भी दर्ज कराया है।
खबर जबलपुर से है, जहां झंडा चौक पर ताबड़तोड़ गोलीबारी हुई।
चार युवकों ने धनाधन फायरिंग की, जिसमें एक युवक घायल भी हुआ है,
बताया जा रहा है कि सभी दोस्त थे। तो ये दो तस्वीरें हैं। हालांकि फायरिंग कर चारों युवक वहां से फरार हो गए।
जिसके बाद शिकायत लेकर थाने पहुंचे परिजनों ने पुलिस पर बदसलूकी के आरोप भी लगाए।
उनका कहना है कि पुलिस ने उन्हें बुलडोजर चलाने की धमकी दी।
विक्की मल्ला, करण और आंसू ने इनको, मेरे मनीष को विक्की मल्ला ने गोली चलाई है और करण ने इसको फुसला के लाया है और मेरे घर के पीछे गोली चलाई है।
बेटे के दोस्त को गोली लगी है तो हमको फ़ोन उसकी बहन ने करी कि आंटी जल्दी आओ, उसको चोट लग गई मेरे भाई को। हम लोग आए यहाँ, उसके घर गई मैं तो पुलिस वाले गए, बदतमीजी कर रहे हैं, बहुत उल्टा सीधा बोले हैं, कल तेरे घर उसमें भिजवाता हूँ तेरे को, मुजरिम तेरे को ही करार देंगे।
गोली चली है, मनीष बहन को गोली लगी है पैर में और ये क्या है, जांच तस्दीकी इसकी की जा रही है और मेडिकल के लिए अभी भेजा गया है और मेडिकल के बाद में इसकी वैधानिक कार्रवाई की जाए।
और एमपी में बाढ़ और बारिश का कहर लगातार जारी है।
इस बार प्रदेश में सौ साल का रिकॉर्ड टूट चुका है।
कुदरत का कहर ऐसा कि गांव-गांव में बाढ़ का पानी घुस गया है।
कई जगह तो गांव के गांव खाली हो गए हैं।
नदियों का पानी किनारों को तोड़कर शहर और गांव में जा घुसा है।
नदियों में सैलाब है, डैम लबालब भर चुके हैं।
बाढ़ और बारिश को देखते हुए सेना और एनडीआरएफ ने मोर्चा संभाला हुआ है।
एमपी में बाढ़ बारिश का कहर, प्रदेश में आपकी बार रिकॉर्ड बारिश, नदियां, नाले, डैम सब ओवरफ्लो।
पानी ने बदला रुख, डूब गए कई गांव। एमपी में बारिश ने इस बार सौ साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। नदी, नाले, डैम सब लबालब हो चुके हैं। अब तो पानी ने भी अपना रुख बदल लिया है। नदियों में सैलाब उफान पर है और यह सैलाब अपने साथ सब कुछ बहा ले जाने को आमादा है। बात अगर ग्वालियर की करें तो यहां हाल बेहाल है। बारिश के कारण कई इलाकों में बाढ़ के हालात हैं। प्रशासन को सेना और एस डी आर एफ की मदद लेनी पड़ी है। ग्वालियर में बीते चालीस घंटों में दो सौ अड़तालीस मिलीमीटर बारिश हुई। बारिश ने अंठानवे साल का रिकॉर्ड तोड़ा। बीस सितंबर उन्नीस सौ छब्बीस में हुई थी दो सौ इक्यावन मिलीमीटर बारिश। इस सीजन में अब तक एक हजार बासठ मिलीमीटर बारिश दर्ज। बारिश से डबरा और मुरार में बाढ़ के हालात। सेना, एस डी आर एफ ने चलाया रेस्क्यू ऑपरेशन। सात सौ से ज्यादा लोगों को सुरक्षित निकाला। श्योपुर में भारी बारिश के बाद नदी नाले उफान पर हैं। पार्वती नदी में उफान की वजह से खातौली हाईवे पर बना रपटा डूब गया, तो वहीं सुंडी गांव टापू में तब्दील हो गया है। हालात इतने खराब हैं कि लोग जान जोखिम में डालकर पुलिया पार कर रहे हैं। अब बात भिंड की, जहां बारिश के कारण सिंध और बैसली नदी ने रौद्र रूप ले लिया है, जिसकी वजह से भिंड भारौली मार्ग पर बना पुल डूब गया। एक दर्जन से ज्यादा गांव डूब गए। प्रशासन की ओर से लोगों को सुरक्षित स्थान तक पहुंचाया गया।
जलस्तर बढ़ता जा रहा है। आवागमन की बारौली के लिए जो पुल था हमारा वो डूब चुका है। भारी पंचायत के ग्राम चुन्नाई, पराय का पुरा, नदरौली, अकोड़ा, बंसरी का पुरा, ये सभी गांव बिल्कुल चारों तरफ से पानी से घिर चुके हैं। अभी कुछ घर खाली किए जा रहे हैं जो नीचे स्तर पे निचले भाग में बने हुए हैं, उनका सामान निकलवाया जा रहा है और गांव से उन्हें बाहर निकलाया जा रहा है।
भिंड के गोहद में बना वैसली बांध ओवरफ्लो हो गया। चौंतीस साल बाद ऐसा मौका पड़ा जब बांध ओवरफ्लो हुआ। बांध पर तीन से चार फीट ऊपर पानी की चादर चल रही है। ऐसे में सैकड़ों गांव में बाढ़ की आशंका जताई जा रही है। विदिशा में भी बारिश के बाद बेतवा नदी का रौद्र रूप नजर आया। दरअसल डैम के गेट खोले जाने से नदी का जलस्तर बढ़ गया। नदी किनारे बना मंदिर पानी में डूब गया। निचले इलाकों में यहां भी अलर्ट जारी किया गया है।
और जैसा पूरे मध्य प्रदेश में इस समय अतिवृष्टि की सिचुएशन बना हुआ है, आने वाले दो तीन दिनों में भी अतिवृष्टि की संभावना है। इस संबंध में जिला प्रशासन की सभी तैयारियां हो चुकी हैं और जितने भी पुल पुलिये और रपटे जो ओवरफ्लो हो रहे हैं या होने की संभावना है, उनको आवागमन के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है। और जो भी हमारे गांव संभावित होते हैं कि लेवल बढ़ने पे पानी का वो अगर प्रभावित होते हैं, वहाँ पे भी हमारी सारी व्यवस्थाएं हैं।
बात मुरैना की, जहां भारी बारिश के बाद पगारा डैम के सभी गेट खोलने पड़े, जिससे आसन नदी उफान पर है। करीब चौबीस से ज्यादा गांव में बाढ़ जैसे हालात हैं। लोहागढ़ में पचास से ज्यादा लोग बाढ़ में फंस गए, जिनका एस डी ई आर एफ ने रेस्क्यू किया। बाढ़ बारिश के चलते हजारों बीघा की फसल भी बर्बाद हो चुकी है। दतिया में हो रही लगातार बारिश के चलते कई जगहों पर मकान गिर रहे हैं। उदगुवा गांव में बारिश के चलते एक मकान गिर गया। बाजनी गांव में भी बारिश के चलते मकान धराशायी हो गया और इसकी चपेट में आने से एक व्यक्ति घायल हो गया। एम पी में बाढ़ और बारिश के कारण हालात बेहद खराब हैं। पानी की मनमानी के सामने जिंदगानी मुसीबत में आ चुकी है। Bureau report, news eighteen.
और एम पी में इस बार बारिश का सामान्य आंकड़ा पार हो चुका है, यानी कि इस बार बारिश पिछले साल की तुलना में बहुत ज्यादा हुई है,
अगर आंकड़ों पर नजर डालें तो एम पी में औसत सैंतीस दशमलव तीन इंच बारिश होती है।
लेकिन इस बार उनचालीस दशमलव एक इंच बारिश हो चुकी है।
सबसे ज्यादा बारिश मंडला जिले में चौवन दशमलव छह चार इंच हुई है।
तो वहीं दूसरे नंबर पर सिवनी जिले में, जहां अब तक तिरपन इंच बारिश हो चुकी है।
वहीं भोपाल, सागर, श्योपुर और छिंदवाड़ा में सैंतालीस इंच बारिश दर्ज की गई है,
डिंडौरी, रायसेन, नर्मदापुरम में छियालीस इंच बारिश अभी दर्ज की गई है।
जबकि बालाघाट में पैंतालीस इंच से ज्यादा बारिश हुई।
ये आंकड़ा बता रहा है कि प्रदेश में बारिश इस बार पहले के मुकाबले अच्छी हुई है।
तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में बारिश लगातार हो रही है। बारिश के आंकड़े भी हमने आपको बताए हैं और आखिर कैसे बारिश कहर बरपा रही है मध्य प्रदेश पर।
और इसी के साथ ही पांच की आंच में इतना ही।
बने रहिए न्यूज़ एटीन के साथ।